दोस्तों, आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगा करेले के बीजों को बहुत जल्दी कैसे आप उगा सकते हैं। बिल्कुल यूनिक मेथड है, न्यू मेथड है। आपको करेले के बीज अगर उगाने में समस्या आती है, अक्सर ये बीज उगते नहीं हैं क्योंकि इनका जर्मिनेशन थोड़ा सा हार्ड होता है, तो आज की ये मेथड आपके बड़े ही काम आने वाली है। इस मेथड में आपको जर्मिनेशन रेट भी बहुत अच्छा मिलेगा, साथ में करेले के बीज बहुत जल्दी पाँच से सात दिन में ही जर्मिनेट हो जाएंगे। तो पूरी मेथड समझने के लिए वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। पूरी डिटेल में आपको बताऊंगा कि कैसे बीज लेने हैं, कैसे इन्हें इस तरह से जर्मिनेशन के लिए रखना है और जब ये इस तरह से जर्मिनेट हो जाएं जो ये बीज हैं तो इन्हें कैसे मिट्टी में लगाना है। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है दीपक और आप देख रहे हैं terrace and gardening YouTube channel. यदि आप पहली बार मेरे चैनल पे आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि मैं जब भी इस तरह का वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो ये जो आप सामने देख रहे हैं ये करेले के बीज हैं जो मैंने लगभग अब सात दिन पहले जर्मिनेशन के लिए डाले थे और अब ये जर्मिनेट हो गए हैं। इनमें देखिए इस तरह से रूट बन गई है। अब ये तैयार हैं grow bag में लगाने के लिए। तो सबसे पहले आपको करना क्या है, पूरी मेथड को समझते हैं। सबसे पहले तो आपको लेने होंगे करेले के बीज। ये देखिए बीज हैं, ये पैकेट से मैंने ये बीज निकाले हैं। ये करेला लंबा वाला है और ये बीज आपको मिल जाएंगे वेबसाइट organic बाज़ार डॉट नेट पर। यहाँ से आप करेले के बीज ले लीजिए। बीज लेने के बाद आपको क्या करना है, इस तरह का एक कोई भी प्लास्टिक का जार ले लीजिए, container ले लीजिए, जो कि आप जिसे एयर टाइट कर सकें। एयर टाइट का मतलब है कि इसमें ये ढक्कन को हम ऐसे लगा सकें। अब आपको क्या करना है, अब इसके अंदर हमने रखा हुआ है टिश्यू पेपर। अब टिश्यू पेपर कैसा है ये देखिए, इस तरह का टिश्यू पेपर हमने इस तरह से मोड़कर नीचे लगभग तीन से चार टिश्यू पेपर रखे हुए हैं ताकि मॉइस्चर बना रहे। उसके बाद इन टिश्यू पेपर को हमने अच्छे से पानी से गीला कर दिया है। गीला करने के बाद इसके ऊपर जो है हमने रख दिए हैं ये बीज जो कि करेले के हैं, और फिर इन्हें भी अच्छी तरह से हमने कर दिया है गीला ताकि मॉइस्चर बना रहे। जब ये क्या होता है, इस बीज के अंदर, जब इस बीज के अंदर पानी जाएगा, यहाँ से इसमें एक छेद होता है, जब पानी जाता है तो ये एक्टिव हो जाता है और फिर ये जो है अपना जर्मिनेशन स्टार्ट कर देता है। और यहीं से फिर इसका ये देखिए इस तरह से जर्मिनेशन स्टार्ट हो जाता है। और फिर हमें क्या करना है, जैसे ही हमने पानी से इसे गीला किया अच्छा, उसके बाद हमें इस ढक्कन को यहाँ पर इस तरह से लगा देना है टाइट, ताकि मॉइस्चर इसमें बना रहे और फिर हमें दोबारा पानी नहीं देना है। इसे आप घर के अंदर किसी भी जगह रख दीजिए, फ्रिज के ऊपर रख दीजिए, जहां टेम्परेचर लगभग बीस से पच्चीस डिग्री सेल्सियस हो वहां पर आप रखिए। लगभग पाँच दिन बाद जब आप इसे खोल कर देखेंगे तो आपके करेले के बीज जर्मिनेट हो चुके रहेंगे या फिर उनमें जर्मिनेशन शुरू हो गया होगा। तो आप देख लीजिए, जब इसमें इस तरह से जर्मिनेशन आ जाए जो देखिए ये रूट बन जाए इस तरह से, तो फिर आप जो है इन्हें लगा दीजिए बड़े grow bag में। तो बहुत ही अच्छी मेथड है। बस इस चीज़ में आपको ध्यान रखना है कि दोबारा इसमें बहुत ज़्यादा पानी नहीं देना है। अगर आप ओवर वाटरिंग करेंगे तो ये सीड जो है सड़ जाएंगे। इस चीज़ का बस ध्यान रखें, बाकी और कोई सावधानी नहीं रखनी है। बिना लाइट के उग जाएंगे। अब इन्हें यहाँ से सनलाइट की ज़रूरत होगी। तो चलिए अब इन्हें मैं लगाकर दिखा देता हूँ कि कैसे आपको इन बीजों को लगाना है बड़े grow bag में। अब जो मैं करेले के बीज लगा रहा हूँ उन्हें मैं लगा रहा हूँ इस grow bag में। ये 18 बाई 24 इंच का grow bag है और ये बीज हैं। सबसे पहले तो क्या करना है आपको, इन बीज को लगाने के लिए थोड़ी सी जगह बनानी है। इस grow bag में मैं पांच जो है करेले के बीज लगाऊंगा और इसमें से चार पौधे हम बाद में रखेंगे, एक पौधा हम हटा देंगे। ये देखिए इस तरीके से हम यहाँ पर लगा रहे हैं। सबसे पहले तो थोड़ी सी आपको जगह बनानी है। और अब सबसे ज़्यादा कन्फ्यूजन होता है कि इसे लगाएं कैसे, तो मैं आपको बता दूं कि ये जो है बीज ये ऊपर आएगा, यहाँ से कॉटिलेडन्स बनेंगे। तो हमें क्या करना है, इस हिस्से को जो जड़ वाला हिस्सा है उसे नीचे रखना है इस तरीके से। ये देखिए ये हिस्सा हमारा ऊपर है। सेम इसी तरीके से मैं इसको लगाकर आपको दिखा देता हूँ। तो ये हिस्सा हमें ऊपर रखना है, जड़ वाला हिस्सा हमें नीचे दबा देना है। इसी तरह से हमारा ये जो है पौधा, सॉरी बीज, तो इसे हम इस तरह से लगाएंगे। ये हिस्सा हमें बिल्कुल ऊपर ही रखना होता है ताकि ये ऊपर निकल के आ जाए। इस तरह से एक बीज और ले लेते हैं, तो ये हमने ले लिया है और यहाँ पर इस तरीके से हम इसे लगा देंगे। अब देखिए ऊपर से बीज को बिल्कुल इस तरह से कवर कर देंगे। नॉर्मली इस सीड को जो है एक इंच की गहराई पर लगाया जाता है, लेकिन अब क्योंकि हमने इसे पहले से ही जर्मिनेट कर लिया है तो हम इसे ज़्यादा गहराई पर नहीं लगाएंगे। इस तरह से हमने मिट्टी को कवर कर दिया है, बीज को अच्छे से ढक दिया है। और अब आपको देना है पानी। हल्की मिट्टी में नमी है और ऊपर से भी हम पानी देंगे। अगर पानी आप नहीं देंगे तो बीज जो है ख़राब हो जाएंगे, उसका जर्मिनेशन। तो अच्छे से पानी दें। और अब आपको दोबारा पानी बार बार नहीं देना है, दोबारा पानी तभी देना है जब आपको दिखे कि ऊपर की ये मिट्टी हल्की सी ड्राई हो गई है, तभी आप पानी देंगे। और साथ में ये जो बीज है लगभग दो दिन बाद ही यहाँ से बाहर आ जाएंगे इस मिट्टी से और पौधा बनना तैयार हो जाएगा। बहुत जल्दी फिर ये करेले के पौधे तैयार हो जाएंगे और फिर आपको मिलेंगे यहाँ से ढेर सारे करेले। तो करेले के बीज उगाने का ये वीडियो आपको कैसा लगा ज़रूर बताएं, और क्या आप इस मेथड को अपनाना चाहते हैं या क्या आप इस मेथड का यूज करते हैं उसके बारे में भी कमेंट्स करें। वीडियो अच्छा लगा हो तो LIKE करें, SHARE करें और चैनल को SUBSCRIBE ज़रूर कर लें। मैं आपको दिखा देता हूं कि जैसे ही आप ये करेला लगाएंगे तो इस तरह से फिर ये करेले के बीज उग जाएंगे और करेला बड़ा होगा। मैंने ये जो करेले हैं ये सारे करेले इसी मेथड से लगाए हुए हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो करेले लगे हुए हैं सेम इसी, इसी मेथड से इन्हें लगाया है और अब इनमें जो है करेला भी आने लगे हैं। इस तरह से आप देखिए ये जो है करेला बन रहा है। तो बहुत अच्छी मेथड है, ज़रूर ट्राई करें, आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा और जो भी आपको रिजल्ट मिले उसके बारे में ज़रूर बताएं। आज का वीडियो अच्छा लगा हो तो LIKE ज़रूर करें, SHARE ज़रूर करें। दोनों ही काम बिल्कुल फ्री हैं और चैनल को SUBSCRIBE कर लें ताकि आपको इसी तरह से अच्छी और ऑथेंटिकेट इन्फॉर्मेशन मिलती रहे और मेरे साथ खुद की सब्जियां उगाएं।